इस्राइल हमास युद्ध अब इस्राइल इरान युद्ध में तब्दील होता दिख रहा है दोनों देशों में तिवर जंग छिरने की संभावना जताई जा रही है इरान ने 13 अपरिल की शाम को इस्राइल पर करी 300 ड्रोन से हमला किया था इसके साथ ही अपनी हाइपरसोनिक मिसाइल भी दागी थी हालगे इरान के हमले में इस्राइल को कोई बड़ा नुकसान तो नहीं हुआ लेकिन इस्राइली प्रधानमंत्री बेंजमिन नेतन्याहू ने कहा था ये समले का जवाब जरूर दिया जाएगा जिसके बाग 19 अपरिल की सुबह ही इस्राइल ने इरान पर जवाबी कारवाई की है इरान के लगभग 9 लोकेशन को टार्गेट बनाये गया है इस्राइल ने किस हत्यार से इरान पर किया अटाइक इस्राइल ने सीरिया और इराक में भी इरान समर्थित गुटों के ठिकानों को निशाना बनाया जातर जगों पर इस्राइल ने UAV का इस्तमाल किया है यहीं नहीं इसराइल ने इरान के इफ़ाहांस शहर में भी हमला किया है जहां इरान का नुकलिय प्लांट मौजूद है यह शहर इरान की एक तरह से मिलिटरी कैपिटल है और आई-ार्ट जी-सी का हैड़कॉर्टर भी इसी शहर में है अभी तक इस हमले में किसी बड़ी जवाब देने की बात कही थी लेकिन इरान के राश्टपती इब्राहिम रैसी ने इसराइल को चेतावनी देते हुए कहा था अगर इसराइल ने इस हमले का जवाब दिया तो हम बिनादेर किये दोगुनी ताकत के साथ इसराइल पर हमला करेंगे ऐसे में इसराइल के इस हम झाल